नासा का अनोख़ जूनो प्रोब जूपिटर की एक दुस्सा से यात्रा पर है इसका मकसद हमारे सोलर सिस्टम के सबसे गहरे राज उजागर करना हम आज सोलर सिस्टम में जो भी देखते हैं उस पर अतीत में भी या आज भी जूपिटर का असर रहा है सारे एस्टरोइट्स, सारे ब्लैनेट्स, सारे चंद्रमाओं और कॉमिट्स पर भी तो कई माइनों में जूणो हमें हमारे प्लैनेटरी सिस्टम और प्रिथ्वी के इतिहास का नजारा भी देता है जूणो का मिशन चोकिम भरा है जुपिटर स्पेस्क्राप्ट को चुटकी बचाते निगल सकता है लेकिन इस विशाल दुनिया के बेहत करीब पहुँच कर जूनों हमारे सोलर सिस्टम के बारे में हमारी तमाम जानकारी बदल सकता है वहाँ क्या हो रहा है ये सब जानने के लिए हमें इसके बहुत करीब पहुँचना होगा विज्ञानशू पेश करता है वे नासा मेट जुपिटर इंडिपेंडेंडेंस डे दूहजार सोला जूनो जुपिटर पर पहुँच कर अपना काम शुरू कर देता है ये प्रोब अपने हाई रेजोलिशन कैमरा का मूँ उतल पुतल से भरी इस दुनिया की तरफ करता है और इसकी तस्वीरे निराश नहीं करती जूनो द्वारा भेजे गई तस्वीरे बहुत ही खूपसूरत है अचानक ही इस प्लानेट की ऐसी शानदार तस्वीरे दिखने लगती है इन्हें देखकर कोई भी इनसान कहेगा ओ माइ गॉड देखो तो कमाल है ये तस्वीरे आ रहे हैं जूपिटर से ये जूपिटर के सबसे करीबी व्यूज है असी करोड किलूमिटर दूर मौजूद इस दुनिया की लेकिन हमने जूणो को सरफ तस्वीरे लेने के लिए ही नहीं भेजा था इसका एक प्रमुख लक्ष जूपिटर के अंधेरे से भरे केंदर में ज्छांक ना भी था जूपिटर से जुड़ा हमारा एक बड़ा सवाल ये है कि क्या इसका कोई कोई है और तभी हम सोचने लगते हैं हाँ इसका कोई होगा जिस तरह हर प्लैनेट का और प्रित्वी का भी कोई होता है लेकिन पता चला है कि शायद जूपिटर का कोई नहीं है किसी प्लैनेट के कोर में क्या माजूद है ये जानने से साइंटिस्ट अर्बो साल पहले उस दौर में लाट सकते हैं जब प्लैनेट्स बन रहे थे अगर जूपिटर की गहराई में क्या मौजूद है तो इस विशाल गैस प्लैनेट के निर्मान से जुड़ी हमारी समझ बदल सकती है अगर जूदो को कोई सॉलिट कोर मिलता है तो इसका मतलब हो सकता है कि जूपिटर पहले प्रिट्वी की तरह एक पत्रीला प्लैनेट बना और फिर बरता गया लेकिन अगर जूनो को कोर नहीं मिला तो इसका मतलब होगा कि ये पत्रीले चरण को छोड़ कर सीधा गैस के बादल से बन गया इस सवाल का जवाब मिलने से कुछ दूसरे रहस्त्रे उपर भी रौशनी पड़ सकती है अगर हम ये पता लगा पाएं कि जूपिटर कैसे बना तो हमें बाकी सोलर सिस्टम के बनने की कहानी पता चल जाएगी तो किसी प्लानेट के अंधरूनी हिस्से का पता कैसे लगाया चाहे जब आपको सिर्फ बादलों का उपरी हिस्सा दिखाई दे रहा हूँ ऐसे में ग्राविटी का इस्तिमाल किया जा सकता है जूपिटर का चक्कर लगाते वक्त जूपिटर के ग्रैविटेशनल पुल में छूटे छोटे हुए फरकों का अंदाजा आसानी से लगा सकता है जब जूपिटर की तरफ बढ़ता है तो क्राफ्ट को ग्रैविटेशनल स्पाइक्स महसूस होने रखते हैं जूपिटर के कुछ हैसे दूसरों के मुकाबले जादा डेंस है अगर जूपिटर किसी ठोस बॉल जैसा होता तो जब जूपिटर की परते हैं या ऐसी जगहें हैं जहां जादा मास है कम मास है तो फिर जूपर इसका खिचाव थोड़ा अलग तरह का होगा जूपिटर में आखिर मास है कहा जूपिटर के बीच वाले हिस्से में ये दुंदली सी चीज देखी ये उतना सॉलेड नहीं था जैसा हमने सोचा था हमें लगा कि वहां मैटल और रॉक का कोर होगा वहां कुछ और ही मिला प्लेनेट के बीच वाले हिस्से में चूनों को घुला और आपस में मिला हाइड्रोजन और रॉक की मेटीडियल नजर आया हमने इस तरह का प्लेनेटरी कोर पहले कभी नहीं देखा एस्ट्रोनॉमर्स नहीं इसे नाम दिया है फजी हमने सोचा हमें एक आवाकाडो मिलेगा लेकिन मिली मिर से भरी एक कटोई ये है हाइड्रोजन फ्ल्यूइड चिली कौन कौने तो हमने जूपिटर के अंधरूनी हिस्से के जो मॉडल्स बनाए थे वो सभी गलत निकले यानि हमें फिर से शुरुवात करने होगी एक त्योरी ये है कि जूपिटर का निर्मान चटानों या गैस से नहीं बलकि चार अरब साथ करोड साल पहले शिरुवाती सोलर सिस्टम में एक बिखरे पड़े धाई सेंटिमीटर के आकार के छोटे पत्थरों से हुआ ये पत्थर आपस में जुड़ते गए और फिर इन से एक विशाल चीज बनी तो ये एक तरह के बीज जुपिटर का कोर थे इन बहुत सारे छोटे पत्थरों के आपस में जुड़ने से एक विशाल कोर बना जिसका मास था पृत्वी से 20 गुना जादा लेकिन ये पत्थर इस बढ़ते प्लैनेट को जादा समय तक संभाल नहीं सकते थे चंद सेंटीमिटर आकार वाले इन पत्थरों को आखरकार बड़ा आकार लेना था जैसे की 100 किलोमिटर के प्लैनेट एसिमन ताकि इस प्लैनेट के बढ़ने की शुरुआत हो सके बढ़ते जुपिटर की भूख भी बढ़ती ही गई इसके जबर्दस खिचाव की वज़े से दूसरे संभावित प्लैनेट के कोर खिचने लगे और टकर के बाद चजब हो गए जिससे जुपिटर का कोर बदल गया हमें लगता है कि कोर मटीरियल पहले से ही रहा होगा लेकिन दरअसल वो घुलकर बाकी प्लैनेट के साथ मिला है चटानों, गैस और पथरों के इस मेल की कारण इसके कोर की हालत बड़ी अजीब है ये सॉलिड और लिकुट की बीच की अवस्ता है यानि फजी, जब जुपिटर का कोर क्रिटिकल मास की अवस्ता में पहुंचा तो इसके ग्रैविटी ने आस पास के हाईडरोजन गैस को खीचना शुरू किया इससे बना चाना माना चोवियन एटमोस्फिर और इससे जुपिटर का फजी कोर, इसके हजारो किलोमीटर के घने बादरों की बीच फस गया और इस तरह से वो जुपिटर बना जिसे हम आज जानते हैं जुनू ने जुपिटर के फजी कोर की जो खोज की है उससे जूपिटर के शिरुवाती वर्षों पर किताब लिखी जा सकती है लेकिन जूनो ने तो अभी शिरुवात भर ही की है जो कई रहसे मौजूद हैं हमने तो अभी उनका खुलासा करने का काम शुरू भी नहीं किया है जूपिटर जितना देखता है उसे कहीं जादन नहीं देखता है और अब जूनो के इंस्टुमेंट्स इस विशाल जगत के एक सियाह पहलू का खुलासा करने लगे हैं जूपिटर का माहौल सूलर सिस्टम के सबसे बेरह माहौलों में से एक है और इसकी वज़े है इसकी बहुत ही दमदार मैगनेटिक फील्ड और जूनो इन सब के बीच फस गया है गैस से बने विशाल जूपिटर के पास हमारे सोलर सिस्टम से जुड़े रहस्यों के सुराग माजूद है और 2011 में नासा ने इनका कुलासा करने के लिए एक अरब डॉलर के एक मिशन की शुरुआर की एक एक एटलस फाइव रॉकिट जूनो को जूपिटर के सफर पर लेकर रवाना हो गया अपने लक्षे तक पहुँचने के लिए जूनो को पांच साल तक का सफर करना होगा किसी स्पेस क्राफ्ट को किसी भी दूसरे प्लैनेट तक पहुँचाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन जूपिटर के मामले में ये मुश्किलें कुछ जादा ही बड़ी है जूनो बड़ी सटीकता के साथ सोलर सिस्टम से होकर आगे बढ़ता है क्राफ्ट को तापमान से जुड़े जबर्दस बदलाव जेलने पड़ते हैं और वो बड़ी साफधानी से एस्टरोइट बेल्ट से गुजरता जाता है अगर रास्ते में धूल का एक कन भी आ जाए और वो स्पेस्क्राफ्ट से टकरा जाए तो वो काफी नुकसान पहुचा सकता है तीन अरब किलोमीटर का फासला तैकर की जूनो अपने लक्षे के करीब पहुँच जाता है लेकिन ये प्रोब जूपीटर की तरफ बढ़ रहा था दो लाग चौनसट हजार किलोमीटर प्रतिगंटे की रफटार से जूनो की रफटार वाके में तेज है ये सबसे तेज रफटार वाले स्पेस्क्राफ्ट में शामिल है बेशक मलसिल तक पहुँचने के लिए तेज रफटार चाहिए लेकिन रफटार धीमी भी हो कि उस प्लानेट की ग्राविटी स्पेस्क्राफ्ट को पकड़ ले अगर ये हिसाब किदाव गलत हुआ तो जूनो या तो प्लानेट से टकराएगा या डीप स्पेस में भटक जाएगा जूनो को जूपिटर के स्टेबल और्बिट के आसपास काम्याबी से पहुचाना कुछ ऐसा ही है जैसे लंदन से एक बास्केट बॉल शूट की जाए और इसे नियू यॉक में पोल के रिम पर लैंड कराना हो मैं तो कर सकता हूँ पर क्या नासा जूनो के मामले में ऐसा कर सकता था नासा का प्लैन बड़ा सटीक था जूनो ने स्पेस में एक बैक फिलिप मारी और अपने थ्रस्टर को जूपिटर की तरह फायर कर दिया सब कुछ ठेक चल रहा है हम अपनी विलोसिटी को ठेक से बदल पा रहे है रॉकेट रॉमांच से भरे 25 मिनट तक क्राफ की रफ़तार 2000 किलुमीटर प्रति गंटा की रफ़तार से घटाता रहा आखरकार प्रोब जूपिटर के इर्द गिर्द वाली और्बिट में पहुँच जाता है और्बिट में पहुँचने के बाद जूनों ने अपने इंस्ट्रुमेंट का रुख इस प्लैनेट की तरफ किया ताकि मिशिन का एक एहम हिस्सा शिरू कर सके यानि जूपिटर के मेगनेटिक फील्ड की जाच परताल इस तुफानी सता के नीचे तरल मेटलिक हाइड्रोजन पूरे प्लैनेट के इर्थ गिर्थ लगातार घूम कर एक विशाल मेगनेटिक फील्ड बना रही थी ये मेगनेटो स्फेयर प्लैनेट से भी आगे 96 करोड किलोमेटर तक फैला हुआ था यानि सैटन तक अगर आपके आखे जूपिटर के मेगनेटो स्फेयर को देख पाती और अगर आप प्रित्वी पर खड़े होकर इसे देखते तो ये आसमान में चंद्रमा जितना ही बड़ा नजर आता और इस मेगनेटिक फील्ड के अंदर जूनों को एक अद्रश्य खत्रा जेलना पड़ा जूपिटर का मेगनेटिक फील्ड बहुत विशाल है इसका स्पेस भी बहुत बड़ा है और इसकी ताकत भी बहुत जादा है जूपिटर को सोलर विंड का हमला जहिलना पड़ता है सूर्य से आने वाले हाई एनरजी पार्टिकल्स इसकी जौन लेवर रेडियेशन बेल्ड में खिट जाते हैं जिनने दिशा देता है इस विशाल प्लेनेट का मेगनेटिक फील्ड सूर्य से आने वाले चार्ज पार् स्पेस क्राफ्ट ही क्यों ना हो उस पर ये बरसने लगती है प्लेनेट की करीब रेडियेशन का लेवल चर्नोबिल में हुए हाथसे के दौरान उसके रियक्टर को रूम से भी 30 गुना जादा होता है ये है रेडियेशन ये है बहुत खतरनाग ये पार्टिकल्स आपसे ट जातरनाग है चार्ज पार्टिकल्स इलेक्ट्रोनिक और नैविगेशनल सिस्टम को बरबाद कर सकते हैं लेकिन जूनों के पास बचाव है ये जुपिटर का चक्कर लगाने वाली कोई नाजुक और खुबसूरत सी चीज नहीं है इसे आप टैंक जैसे समझे इसे पूरी प्रोटेक्शन देनी होती है वरना इसकी उम्रे जादा नहीं होगी इस स्पेस क्राप्ट को बनाने में कई सौ किलो टाइटेनियम का इस्तमाल होता है ताकि इसे जुपिटर से पेश खतरों से बचाया जा सके तो इसे युद्ध में जा रहे किसी आर्मर टैंक जैसा होना ह होता है हलके वजन का टाइटेनियम सक्त जान होता है जुनो के करीब सवा सेंटीमीटर मोटी शील्ड जुपिटर के खतरनाक रेडियेशन को 99 फेसीदी तक रोक देती है लेकिन इसके बावजूद जुनो जादा समय तक इस बंबारी को नहीं जेल सकता तो ये कराफ्ट इस गैस जाइन के इर्द गिर्द एक अनोखी परिक्रमा पर रवाना होता है इसकी ऑबिट बहुत लंबी होती है और इसका ज्यादतर वक्त काफी दूर गुजरता है फिर ये गोता लगाता है करीब आता है और फिर सुरक्षित निकल जाता है ताकि कम्यूनिकेट और प्रोसे और ये फिर लोटता है जूनो एक बड़ा जोखिम उठाता है ये अपने एक एहम मकसद को हासिल करने के लिए इन रेडियेशन बेल्ट में खुसता है जूपीटर के विशॉल मेगनेटिक फील्ड की मैपिंग करता है और इस प्लैनेट का चकर काटते हुए साइंटिस को इलकुल नए नजारे दिखाता है प्लैनेटरी साइंटिस्ट डैन डर्ड़ा बताते हैं हम यहां पर एक एलिमेंटरी स्कूल लेवल एक्सपरिमेंट के जरिए प्रित्वी के इस मेगनेटिक फील्ड स्टक्चर के बारे में जान सकते हैं इसके लिए हम आयन फाइलिंग को एक सिंपल बार्ड मेगनेट की सता पर छिड़केंगे जिसका एक नौर्थ और साउथ पोल हैं प्रित्वी का मेगनेटिक फील्ड हमारे प्लैनेट के चारो तरफ एक परफेक्ट बबल बनाकर सोलर रेडियेशन और कॉस्मिक रेस से हमारी हिफाज़त करता है देखिए मैं इस आयन फाइलिंग को छिड़क रहा हूँ और मैं देख पा रहा हूँ बिलकुल हमारे प्लैनेट के तरह ही यहां भी नौर्थ और साउथ मेगनेटिक फील्ड लाइन बनती जा रही हैं प्रित्वी का मेगनेटिक फील्ड इस मामले में काफी शरीफ कहा जाएगा इसे हम क दिखाते हैं कि शॉयद जूपिटर इतना खुशकिसमत ना हो जूपिटर की मैगनेटिक फील्ड इससे कही ज्यादा पेचीदा है जूपिटर इन नियामों के मताबिक नहीं चलता और इसकी मैगनेटिक फील्ड जो चाहेगी वो वही करेगी और इस मैगनेटिक फील्ड का शेप सच में बहुत अजीब होगा जिन्हें अभी हमने सिर्फ समझना शुरू किया है अगर हम पृत्वी को देखें तो हमारा मैगनेटिक फील्ड काफी सीधा साधा है ये किसी विशाल बार मैगनेट जैसा है जिसके नौर्थ और साउथ मैगनेटिक पोल है जुपिटर के भी ऐसे पोल है इसे कहा जाता है एक डाइपोलर फील्ड लेकिन इसके दो नहीं बल्कि तीन पोल होते है जुपिटर के एकवेटर पर एक अजीब से मेगनेटिक उथल पुथल भी लगता है जैसे जुपिटर का एक तीसरा बाजू उगाया हो और ये बात सच में बहुत रहसे मई है मेगनेटिक फील्ड मैप्स में नौर्थ पोल लाल दिखता है और साउथ पोल नीला तो साइंटिस्ट ने इसे दूसरे साउथ पोल को नाम दिया ग्रेट ब्लू स्पॉर्ट हर कोई ग्रेट रेट स्पॉर्ट के बारे में तो जानता है लेकिन जुपिटर पर अब एक ग्रेट ब्लू स्पॉर्ट भी है ये मेगनेटिक डिस्टर्बेंस जूपिटर के उतल फुतल भरे भीतरी हिस्सों को दिखाती है मेगनेटिक फील्ड में तेज रप्तार वाली हवाय चलती रहती है ये फील्ड को टुकड़ी टुकड़ी कर देती है एक जगह नहीं रहती ये कोई तुपान जैसी चीज नहीं होती है लेकिन इसे मेगनेटिक स्टॉम कहा जा सकता है जूपिटर के अंदर मौजूद उतल फुतल शायद मेगनेटिक फील्ड को एट रही हूँ जिससे एक ग्रेट ब्लू स्पॉट और खतरनाख रेडियेशन बेल्ड ड्राइव हो रही है जिनसे होकर जूनो को गुजरना है प्रिथवी से विप्रीत जूपिटर का ज्यादा हिस्सा ठोस नहीं है तो इसके बादल और इसकी गासिस थोड़ी अलग रफ्तार पर मूव कर रही है और इसकी वज़े से जो मैगनेटिक फील्ड बनता है उसमें लगातार बड़े बदलावा रहे है जूपिटर पर जिस तरका वेरियेबल मैगनेटिक फील्ड है उसे पाने के लिए पूरी प्रिथवी को पिगलना होगा और हम ये नहीं चाहेंगे प्रिथवी पर पानी कैसे पहुँचा ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि शिरुवात में ये नहीं होना चाहिए था जूपिटर के हर परिक्रमा के दौरान जूपिटर के और जादा रहसे उजागर करता जाता है लेकिन जूपिटर के सबसे गहरे राज शायद हमारे शिरुवात पर भी रोशनी डाल सकते हैं अगर हम प्रिथवी को और सोलर सिस्टम में अपनी जगा को समझना चाहते हैं तो इस सिलसिले में जूपिटर पर ऐसे बहुत से रहस्तियों को मौजूद पाया है जूपिटर के रहस्तों का खुलासा कर रहा है चाहिए इस पर मंडराते बादल हूँ या फिर अंधेरे वाला इसका केंटर लेकिन जूपिटर की खोजी इस गैस जायंट तक ही सिम्टी नहीं है ये तो हमारे प्लैनेट से जुड़े रहस्तों का भी रास खोल सकती है जूपिटर सोलर सिस्टम के निर्माण से जुड़ी एक एहम चीज है यानि प्रित्वी कैसे बनी इसे समझने के मामले में बहुत इंपॉर्टेंट है जुनो हमें हमारे प्लैनेटरी सिस्टम यहां तक की प्रित्वी के इतिहास के बारे में भी जानकारियां दे रहा है चार अरब साथ करोड साल पहले हाइड्रोजन गैस और कॉस्मिक डस्के विशाल बादल के खत्म होने से नुकलियर फ्यूजन शिरू हुआ इस उथल पुथल के कारण एक तारा चार पतिरीले जगत और गैस वाले चार जाइंट का जनम हुआ जिन से बना हमारा सोलर सिस्टम सोलर सिस्टम के अलग-अलग हिस्से होते हैं अंधरूनी हिस्से में होते हैं रौकी और मेटालिक और बाहर वाले हिस्सों में हैं गैस और पानी से भरपूर इस बारे में जादा सोचे बिना भी हम इस बात को समझ सकते हैं क्योंकि सूर्य के नजदी गर्मी होती है और उससे दूर जाते ही ठंड होने लगती है लेकिन प्रिथवी इस नियम को तोड़ती है हमारे ग्रह पर थियोरेस के अंदाजे से कहीं जादा जीवन देने वाला पानी माजूद है प्रिथवी सोलर सिस्टम के एक ऐसे हिस्से में जिसके बारे में लगता है कि वो बहुती सूखा होना चाहिए क्योंकि सूर्य से काफी करीब था हमरा प्लैनेट सूर्य से सरफ 24 करोड किलो मिटर दूर है लेकिन साइंटिस्ट के मताबद ये स्नो लाइन के अंदर है इस लाइन के अंदर सूर्य के किरिने इतनी दमदार हो जगे सूर्य से ज़्यादा करीब होगी तो वो गैस्यस और आइस रिच मेटिरियल्स खत्म हो जाएंगे क्योंकि सूर्य के गर्मी उन्हें भाप बना कर उड़ा देगी ऐसे में पानी वाली हमारी ये दुनिया स्पेस में कोई सूखी चटान होनी चाहिए थी पर पानी कैसे पहुचा ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि शुरुवात में ये नहीं होना चाहिए था लेकिन जुपिटर के पास इस रहस्य का जवाब हो सकता है प्रित्वी पर मौझूद पानी की पहली सुलजाने के लिए जुनो ये जानना चाहता है कि जुपिटर का जन्द कहा हुआ जुपिटर कैसे कहा और कब बना ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि सोलर सिस्टम की पूरी विकास प्रक्रिया पर अपना दबदबा रखता है ये अब तक का सबसे बड़ा प्लैनेट है ये ऐसी सबसे बड़ी चीज है जो हर चीज को घुमा रही है शिरुआती सोलर सिस्टम में मौजूद पानी जुपिटर की जबर्दस ग्रैविटी की वज़े से शायद जगा बदलता रहा होगा तो अगर जुनो जुपिटर की हिस्टरी को जान सके तो उससे पता चलेगा कि H2O हमें वहां क्यों मिलता है जहां इसकी बिलकुल उमीद नहीं हम ये जानते हैं कि प्लैनेट्स बनने के दौरान और बन जाने के बाद भी सूरी के गरीब और उससे दूर जा सकते हैं तो हम ये कैसे पता लगाएं कि जुपिटर कहां बना इसके लिए जानना होगा कि जुपिटर के अंदर कितना पानी मौजूद है अगर हम ये समझ सकें कि जुपिटर ने पानी के साथ अपना रिष्टा कैसे बनाया तो हम ये समझ पाएंगे कि ये पानी प्रिथवी समित पूरे सोलर सिस्टम में आखिर पहुचा कैसे अगर जुनो जुपिटर पर मौजूद पानी की मातरा को माप सके तो इससे 20 साल पुराना एकरह से सुलच जाएगा दिसंबर 1995 नासा का गैलिलियो प्रोब जुपिटर के एटमोस्फिर में एक जान लेवा गोता लगाता है गैलिलियो प्रोब को गैलिलियो स्पेस्क्राफ के साथ अटाश किया गया था जो 1995 जुपिटर पर पहुचने के बाद ये फॉरण अलग हो गया और उसके एटमोस्फिर में दाखिल हो गया इससे एटमोस्फिर में जाकर बादलों की अलग-अलग परत को नापने और उसकी बनावट का पता लगाने के लिए ही डिजाइन किया गया था प्रोब ने जुपिटर की बादलों की तरफ चान लेवा गोता लगाना शुरू कर दिया सखन एटमोस्फिर से पैदा फ्रिक्शन के कारण स्पेस क्राफ्ट के पैनल उखड गए और पैरशूट जल गया जुपिटर में 155 किलूमीटर की गहराई पर पहुँचने के बाद पूरा प्रोब भाब बनकर उड़ गया लेकिन उससे पहले इसने अपने इंस्ट्रूमेंट से एटमोस्फिर के सैंपल ले लिए इस दोरान ये अपने आसपास के एटमोस्फिर को ना पाया और पानी का भी पता लगाने की कोशिश की पर पानी मिला नहीं और ये अजीब है वहाँ सब कुछ एकदम सूखा था तो आखिर जूपिटर का इटमोस्फिर इतना ड्राई क्यों था अगर गैरी लिव प्रोब से मिले नतीजे सही है तो चार अरब साथ करोड सार पहले जूपिटर सूरे के करीब बना होगा लेकिन ये पूरी कहानी नहीं है 20 साल बाद नासा ने एक दूसरी राय लेने के लिए जूनो को भेजा जूनो एक और्बिटर है तो इसमें बहुत सारे इंस्टूमेंट्स और डिटेक्टर्स हैं ताकि वो जूपिटर की खोजबिन करें और जाने के आखिर वहाँ क्या हो रहा है जूनो को पानी का पता लगाने के लिए अपने जंदगी खत्रे में डालने की जरूरत नहीं है ये क्राफ्ट एक माइक्रोवेव रेडियो मीटर के जरिए जूपिटर के घने बादलों से छांकता है ताकि सुरक्षित दूरी से S2O का पता लगा सके इन माइक्रोवेव के जरिए जूनो जूपिटर के पानी का एक ग्लोबल मैप बनाता है जूनो की खोजो से शायद साइंटिस्ट को ये समझने के सिलसले में सुराग मिल सके कि जूपिटर का निर्मान हुआ कहा था अब ऐसा लगता है कि जूपिटर का निर्मान इस मौझूदा जगा पर तो नहीं हुआ है ये बात तैह है सबसे लीडिंग त्यूरी ये है कि जूपिटर का निर्मान स्नू लाइन से जरा ही बाहार हुआ ये सूखे अंदूरुनी सोलर सिस्टम और गीले बाहरी सोलर सिस्टम के बीच की सीमा है लेकर हमें पता चला कि जहां वो ओरिजिनल स्नो लाइन होनी चाहिए थी वहाँ से जुपिटर सुरे की दूगनी दूरी पर है तो इससे हमें एक दिल्चस बात पता चल रही है बढ़ा है इसका रास्ता कौन रोख सकता है बाहरी सोलर सिस्टम की तरफ बढ़ते हुए जुपिटर ने आइस रिच एस्टरोइड्स और कॉमेट्स को सूरे और प्रिथवी की तरफ बड़े जोर से उच्छाला होगा जुपिटर ने तो जैसे एक तरह से बर्फ को अंदरोनी सोलर सिस्टम की तरफ ढ़केल दिया होगा ये पानी से भरपूर प्रिथवी की तरफ लहर रही होगी और इसी से प्रिथवी के महा सागर बने होगे जुनो ने ये जवाब पाने में मदद की है कि सूरे के इतने नजदीक होने के बावजूद हमारे प्रिथवी रहने रायक क्यों है यारे जुनो को इस प्लानेट पर करीब से नज़र डालने के लिए उसे इतनी दूर भीचना कामयाफ रहा जुनो जुपिटर के रहस्यों का और इसके मशूर फीचर्स का खुलासा जारी रखे हुए है जुपिटर के बारे में ग्रेट रेड स्पाट से खास बात और कुछ नहीं है और जुनो ने ये भी बताया कि तीन सु साल पुराना ये साइकलोन जल्दी ही गायब हो सकता है हमारे सोलर सिस्टम में कुछ बहुत ही अनोखी कुदरती चमतकार है जैसे इंसलिडस के आइस जेसर्स, सैटन के विशाल रिंग्स, मार्स के विशाल जौला मुकी, अलुम्पिस मून्स लेकिन जुलाई 2017 में नासा के जुनो प्रोब ने जुपिटर की सता को स्कैन किया और एक सबसे मशहूर कुदरती करिश्मे की तस्वीरे ली ये हरीकिन जैसा एक भेंकर तूफान था जो सेक्डो सौलो से चल रहा है अगर आप जुपिटर के बारे में सोचें तो उसके एटमोस्फियर की सबसे दिलकश और सबसे खास पहचान है ग्रेट रेड स्पॉट हमारे पूरे सोलर सिस्टम में जुपिटर के रेड स्पॉट जैसी कोई चीज नहीं क्रेट रेड स्पॉट के उपर गुजरते हुए जुनों ने नीचे एक तूफान देखा जिसकी चौडाई 16,000 किलो मीटर से भी जादा था ये सबसे जबरदस तूफान है इसमें हवाएं 640 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से चलती है पृत्वी के सबसे दमदार कैटिगरी 5 हेरिकेंस की ताकत जुपिटर के तूफान से आदे से भी कम होती है ग्रेट रेट स्पोर्ट जैसे जबरदस तूफान से बड़े तूफान की कलपना भी नहीं की जा सकती लेकिन कहानी ये तनी ही नहीं है जुनो के माइक्रोवेव रेडियो मीटर के जरीए साइन्टेस्ट पहली बार जुपिटर के बादलों की परत के आर पार देख पाए जुनों में लगे उपकारण इसके नीचे देख सकते थे तो हमने ये जानने की कोशिश की कि इसके जड़े कितनी गहरी है जुनों ने इस विशाल तुफान के केंदर में जहांकर देखा यहां उसे ताबमान में बदलाव दिखे जो इस तुफान की अनोखी शेप को फॉलो कर रहे थी उसने जोविन एट्मोस्फियर में गहराई तक देखकर ग्रेट रेट स्पोर्ट के चारू तरफ महुँचने की कोशिश की उन्हें पता चला कि ये तो एट्मोस्फियर में 320 किलोमीटर से वे जादा गहराई तक माजूद है और प्रिथवी पर ऐसा कुछ नहीं दिखता प्रिथवी का चकर काट रही वेदर सैट्रलाइट दिखाती है कि हमारे प्लैनेट के सबसे बड़े साइकलोंस की उचाई बस 16 किलोमीटर तक ही होती है लेकिन जुपिटर के ग्रेट रेट स्पोर्ट की तुफान की उचाई इससे 20 गुनाज जादा थी तो इस बात से इस प्लैनेट की विशालता का अंदाजा होने लगता है इस तुफान की जबरदस गहराई मुम्किन हो पाए जुपिटर के विशाल छिपे हुए एटमोस्फियर के जरिए ये घुमता हुआ अनंत सा लगने वाला मास बना था हाइड्रोजन और हीलियम से जुपिटर की सता प्रित्वी के मुकाबले कम धोस है तो सुची अगर आप जुपिटर के बादलों में टाइब लगाएंगे तो वहाँ हालात अलग मिलेंगे ये एटमोस्फियर बहुत घणा है तो आपके अंदर जाने के दौरान प्रेशर भी बढ़ता जाएगा जैसे ही आप इसके अटमोस्फियर में उतरने लगते हैं तो वहाँ हवा की सते की मौटाई सिर्फ 160 किलो मिटर नहीं होती ये 16-100 किलो मिटर या फिर 16-1000 किलो मिटर भी हो सकती है और जुपिटर का विशाल साइज इस हवा को जैसे निचोरता जाता है जिससे हवा का दबाव और डेंसिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं जोवियन एटमोस्फियर में सिर्फ आपके कान के परदे ही नहीं भटेंगे बलकि आपका पूरा शेरीर और मॉलेक्यूल्स तक भट जाएंगे और वहाँ प्रेशर इतना ज्यादा है इतना जबरदस्त प्रेशर है कोई नहीं समाल सकता जूपिटर के विशाल और उतल पुतल भरे एटमोस्फियर में इतने गहरे तुफान होते हैं कि इनसान ने देखे ही नहीं होंगे और जूनों की खोजों नहीं साइंटेस्ट को हैरानी में डाल दिया क्या जूपिटर के एक और रहसे के बीचे ग्रेट रेट स्पोर्ट का हाथ हो सकता है वो है इस प्लैनेट का काफी गरम एटमोस्फियर जूपिटर हमारे बाहरी सोलर सिस्टम में मंडराता रहता है सूर्य से इतनी दूर जाने पर हर चीज ठंडी है और सूरज की किरने बहुत मध्धम जूपिटर प्रिथवी के मकाबले सूर्य से पांच गुणा जादा दूर है तो प्रिथवी की तुलना में उसे सूर्य से सिर्फ चार फीसदी एनरजी ही मिलती है लेकिन कोई चीज जूपिटर के एटमास्फ़र को गर्म कर रही है इसके कुछ हिस्से सूरज की धूप के मकाबले कई गुना ज्यादा गर्म है ऐसे में सवार ये उटता है कि ये एनरजी आ कहां से रही है जूनो जूपिटर के उपर से एक और शक्कर लगाता है और नीचे घुमण रहे तुफान की तरफ अपने हाई रेजोलीशन कैमरा मोड़ देता है तुफान की वज़े से आसपास के एटमास्फ़र में जबरदस उतल फुतल होती है इससे साइंटिस को इस प्लैनेट के उचे तापमान को समझने के लिए ज़रूरी सुराग मिल जाता है ग्रेट रैट स्पॉर्ट एक विशाल हरीकेन है जिसे ताकत मिलती है जूपिटर के कोर में मौझूद गर्मी से लेकिन इसका मोशन इतना ज्यादा होता है कि अपने आज पास के एक्मास्फ़ेर को जैसे पूरी तरह मिक्स कर देता है जूपिटर के गरज तुफानों से वैसी ही गरज पैदा होती होगी जैसी यहां प्रिध्वी पराने वाले तुफानों से होती है थंडर क्लाउट्स की वज़े से साउंड वेव तुफान से होकर गुजरती है कोई साउंड वेव प्रेशर कमप्रेशर की एक लहर की तरह होती है जिसमें एर मॉलिक्यूल्स या वाटर मॉलिक्यूल्स आपस में बहुत सट जाते हैं और जब आप किसी चीज को इस तरह निचोडते हैं या सटाते हैं तो उनके बीच का फासला घट जाता है और वो काफी गर्म हो जाते हैं ये साउंड वेव इस दुफान से 800 किलोमीटर उपर तक उठती है और वहाँ प्रेक होकर इस साउंड एनर्जी को हीट में बदल देती है ये साउंड वेव आपस में टकराती हैं और काफी एनर्जी पैदा करती हैं और आसपास की गैसिस को भी गर्म करती हैं ग्रेट रेड स्पॉट ने जोवीन एट्मोस्फिर को सेकडो सौलों तक गर्म होने में मदद की है लेकिन नई तस्वीरों से पता चल रहा है कि अब शायद हालाद बदलने वाले हैं जोपिटर का रेड स्पॉट बहुत बड़ा है इसका आकार प्रिथवी के मुकाबले बहुत ज़ादा है इसे देखकर लगता है कि ये काफी स्थेर होगा क्योंकि ये काफी समय से एक ही जगा दिखता रहा है लेकिन हाल में हम इसे बदलते देख रहे हैं जब नासा का वोईजर स्पेस ग्रोब 1989 में जुपिटर पर गया था तो उसने प्रिथवी के डायबेटर से दुगने आकार वाले एक तुफान को देखा था जुनों की तस्वीरे दिखाती हैं कि ग्रेट रेट स्पोर्ट अब अपनी चोड़ाई का एक तिहाई गवा चुका है लेकिन कहानी इतनी ही नहीं है तुफान का साइस बेशिक स्कुट रहा है लेकिन इसका कद बढ़ रहा है ग्रेट रेट स्पोर्ट खिंच कर जुपीटर के उपरी एट्मोस्फेर की तरफ जा रहा है तुफान और ग्रेट रेट स्पोर्ट किसी कुमार की चाक पर मौजूद मिट्टी जैसे हैं जैसे कुमार जब अपने हाथों से मिट्टी को दबाता है तो उस बर्तन की उचाई उतनी बढ़ती जाती है। जब ये बेज की तरफ से छोटा होता है तो उपरी एट्मोस्फियर की तरफ इसकी उचाई बढ़ती है। इसकी लंबाई बढ़ रही है और हम ये देखते आए हैं कि प्रित्वी पर भी ऐसा ही होता है और ऐसा होने पर विंट्शेर तूफान के उपरी हिस्से को एक तरह से काट कर इससे कीचता है तो हम अगले कुछ बर्सों में इस बात पर नजर रखेंगे कि कहीं जूपिटर के स बात भी तो ऐसा ही नहीं है शायद इसमें जादा टाइम ना लगे कि जूपिटर की उचाई पर पहने वाली हवाएं इस मशूर तूफान के टुकडे टुकडे कर दी हमारे सोलर सिस्टम का सबसे प्रसेद तूफान शायद जल्दी ही गायब हो जाए लेकिन जूनों ने इनमें से एक है लेकिन जूपिटर पर चल रहा सिर्फ यही एक एकलोता तूफान नहीं है नासा का जूनो प्रोब गैस चाइंट जूपिटर के रहस्यों का खुलासा करने के लिए सोलर सिस्टम में अर्बो किलोमेटर का सफर तैक कर चुका है लेकिन जूपिटर का एक हिस्सा है जो अब भी छुपा हुआ है जूनो से पहले हमें जूपिटर के सीमित नजारे ही दिखते थे इसके पोल्स के उपर से तो हम कभी उडान न भर पाते जूपिटर पर ऐसा करना मुश्किल है और कोई मिशन अब तक ये काम नहीं कर पाया है अगस्ट 2016 में जूनो अपने फ्लाइट प्लैन को फॉलो करते हुई एक अंजान इलाके में गया ताकि पहली बार जूपिटर के रहस में पोलर इलाकों का खुलासा कर सके जब पहली बार हमने पोल पर नज़र डाली तो ये इलाका हमारे जाने पहचाने जूपिटर से बिल्कुल मिल नहीं खाता था अगर कोई और हमें इसे दिखाता तो हम पहचान ही नहीं पाते कि ये जूपिटर है जूपिटर के केमरा ने एक ऐसा अजीब औ गरीब नीला विस्तार दिखाया जिससे साइंटिस हैरान हो गए ये नीला रंग बादलों में सूरज की रोशनी के अभाव के करण हुए केमिकर बदलावों की वज़ी से हो सकता है लेकिन नीले बादलों के अंदर जूनों को जो दिखा वो और भी अजीब था विशाल सेंट्रल साइकलॉन्स तीन सो बीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफतार से हर पोल के इर्दगिर्द घूम रहे थे और ये साइकलॉन उतर में आठ और दक्षिन में पांच सोमी वोर्टिसे से घिरे हुए थे ये अजीब साइकलॉन, विशाल सुर्ल्स और गैस के वोर्टिसे जूपिटर के पोल्स के इर्दगिर्द चक्कर लगा रहे थे और कई सारे पैटरंस भी बना रहे थे यहां स्केल्स का अंदाजा लगाना मुश्किल है पोल के पास ही माजूद नौथ पोलर सेंट्रल साइकलोन की चड़ाई चार हसार किलोमीटर है और इसका आकार कॉंटिनेंटल अमेरिका जैसा है आखिर वहां हो क्या रहा है? प्रित्वी पर तो ऐसा कुछ भी नजर नहीं आता है प्रित्वी पर हमारा मौसम चलता है सूरे की गर्मी के इशारों पर ये गर्मी हमारे ग्रह के एक्वेटर से टकरा कर पूरी सताय पर फैल जाती है जबरदस साइकलोंस बनते हैं ट्रोफिकल जल राशियों पर और ये घूमते हैं पूरे क्रह पर लेकिन पोलर इलाकों को सूरे की कम एनरजी मिलती है तो पोल्स पर साइकलोंस नहीं बन सकते पृत्वी पर एक्वेटर वाले हिस्ते जादा गर्म है जादा तूफान आते हैं लेकिन पोल्स पर सूरी की धूप कम पड़ती है तो वहाँ ये सब नहीं होता लेकिन जूपिटर का मौसम तो एकदम ही अलग है हमें जूपिटर के पोल्स पर लाइटनिंग और कन्वेक्टिव थंडल स्टॉम्स नजर आते हैं लेकिन एक्वेटर पर नहीं यानि पृत्वी पर माहौल एकदम विपरेद दिखता है अब सवाल ये है कि जूपिटर के तूफान चल कैसे रहे हैं जूपिटर पृत्वी के मुकाबले सूरे से पांच गुना जादा दूर है और इसे सूरे की बहुत कम उर्जा मिलती है पृत्वी के उलट जूपिटर के पोलर इलाकों में काफी एक्शन नजर आता है कोई चीज इस प्लैनेट के अजीब मौसम को चला रही है और जूपिटर के इस विशाल प्लैनेट के थर्मल एमिशन्स के जो स्कैन किये हैं उनसे पता चलता है कि ये खुद जूपिटर ही हो सकता है हम जूपिटर की अंदरूनी गर्मी को बाहर निकलते देख सकते हैं तो जूपिटर के वो हिस्से चमकदार लगेंगे जहां हमें ये हीट दिखती है। जिन जबर्दस टक्रों से ये प्लैनेट बना था। उनके कारण इसका कौर बहुत गरम हो गया। और ये आज भी हजारो किलो मेटर मोटी इंसुलेटिंग गैस की परत के नीचे दबा हुआ है। गर्मी धीरे धीरे बाहर की तरफ निकलती है। तो जूपिटर के तेजी से घ जूपिटर के पोलर स्ट्रोंस के पीछे अब भी एक राज मौजूद है। जब जूनो जूपिटर का एक और चकर लगा रहा था तो इसे वही तूफान अब भी सक्रिये नजर आया। जूपिटर के पोल्स पर आने वाले तूफानों से जुड़ी एक दिल्चस्प बात य यह है कि वहाँ पर वोटिसीज देखाई देते हैं जो की काफी नियमित है और बार बार नजर आते हैं। यह जूमेट्रिक अरेंड्मेंट्स बड़े अजीब हैं। लेकिन हमारे सोलर सिस्टम के कुछ दूसरे जबरदस तूफानों से काफी मेल खाते हैं। नवेंबर सेस्क्राफ्ट सैटन के नौर्थ पोल का चक्कर लगा रहा था। तभी इसने नीचे एक बहुत ही अजीब घुमरते तोफान की तस्वीर एकिंजी। पहली बार सैटन के पोल के उपर से उरतेवक इस मिशन को एक बड़ा हैक्सगॉन दिखा। सैटन का ये हैक्सगॉन कु सचाई जानने के लिए फ्लूट सिमिलेशन का इस्तमाल किया। जब हमने लैब में साटन को रीक्रियेट करने की कोशिश की तो ये स्ट्रक्चर बड़ी आसानी से बन गया। और इससे हमें ये आइडिया मिला कि इस तरह के स्ट्रक्चर शायद गैस जाइन्स में कापी कॉ मनू सकते हैं। तो हो ही नहीं रहे बलकि ये इन अजीब और पेचीदा पैटरंस में भी बदल रहे हैं जो लंबे वक्त तक खुद को कायम रखते हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है। और जब जूनो इस प्लैनेट के उपर से उड़ान भरता है तो मौसम से जुड़े एक और रहसे का खुलासा करता है। क्राफ्ट को पता चलता है रेडियो वेव्स का जो एक सेकिन में चार बार तक स्पाइक कर रही है। ये पानी की निशानी है सबर्दस्ट लाइटनिंग स्ट्राइक्स की। बादल एट्मोस्फियर में चक्कर लगाने के दौरान इलेक्ट्रिक चार्ज बनाते हैं और इससे आसमानी बिजली बनती है। हमने जुनो स्पेस प्राप के ममले में ऐसा देखा है। ये मेगा स्टॉर्म्स है, प्रित्वी पर तो इतने बड़ी तूफान नजर ही नहीं और जुनो को पता चला कि इन गरज वाले तुफानों में सिर्फ बिजली की चमक ही नहीं होती है। वहाँ पानी और अमोनिया के विशाल पर फिले ओले भी होते हैं। और इस कैमिकल से जुपिटर के बादलों को मिलता है उसका केसरिया रंग। जुपिटर के अट्मोस्वेर में उचाई पर अमोनिया मिलता है पानी से और एक लिक्विड बॉल बन जाता है जो अपने एर्दगेद बर्फ एकठा करने लगता है। और फिर ये जुपिटर के अट्मोस्वेर में ओलो की तरह बरसता है। प्रिथवी पर ये ओले जमीन पर गिरते हैं लेकिन जुपिटर पर जमीन है ही नहीं। ये एक अपड्राप्ट की वज़े से अट्मोस्वेर में उठती है फिर जादा बर्फ चिपकने के कारण इसका आकार बढ़ता है। फिर ये नीचे गिरती है और फिर उपर उठती है। और इस तरह ओले की कई परते बच जाती है। इन बर्फिली बॉल्स की सते अट्मोस्वेर में उपर नीचे होते होते और बढ़ती जाती है। अगर ये प्रिधिवी पर मौझूद तुफानों में बनती तो बहुत कमभीर नुकसान पहुंचाती। तो अगर आप जूपिटर पर घूम रहे होते जहां ये तूफान मौझूद होते तो उपर नीचे आते जाते बड़त जरूर ओलों की मार छेलते। ये पूरे सोलर सिस्टम में एक बहुत ही उथल-पुतल भारा और एनरजी से मरपूर एट्मोस्वेर है। जूपिटर के चिपे हुए राज खोल रहा है। इनमें जूपिटर की नौधन लाइट्स का रहस से भी शामिल है। जब जूपिटर पर औरोरा से आ रही लाइट्स को स्टड़ी किया तो पता चला कि वहां कुछ बहुत ही अजीब हो रहा है। प्रिश्वी पर चमकीली औरोरास लाइट आसमान को रोशन करते रहती है। जब सूरे से आने वाले चार्ज पार्टिकल एट्मोस्वेर में एटम्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं। बाहरी सोलर सिस्टम में जूपिटर सूरे से इतना दूर होता है कि वहां ऐसी स्ट्रॉंग अरोरास नहीं बन सकती। लेकिन इस विशाल प्लैनेट के पोल से काफी उपर जूनों को एक नमंकिन सा लाइट शोर नजर आया। जूपिटर के अरोरास प्रिथवी पर मिलने वाले अरोरास के मुकाबले बहुत स्यादा बड़ी है। हकीकत ये है कि पोल्स के नजदीक वाली अरोरल रिंग हमारे प्लैनेट से भी बड़ी है। जूपिटर की औरोरास अल्ट्रा वाइलेट और एक्सरे लाइट छोड़ती है तो आप सिर्क आँखों से इने नहीं देख सकते। लेकिन अगर आप जूपिटर पर होते और इने देख पाते तो ये घजब का लाइट शोड़ होता क्योंकि ये औरोरास बहुत दमदार होती है। ये चमक दमक वाले डिस्प्लेई जो जूपिटर के एट्मॉस्फियर से चार्च पार्टिकल्स के टकराने का सबूत है। पर अगर ये सूरी की तरफ से नहीं आ रही है तो आ कहां से रही है। सवाल के जवाब के तलाश में जूपिटर की सर्दन लाइट्स की एक तस्वीर अपने अल्ट्रा वालेट इमेजिंग स्पेक्ट्रोमेटर से कीजता है। और आरोरास के अंदर इसे कुछ अजीब दिखता है। जब जूनो ने जूपिटर पर ओरोरा से आ रही लाइट्स को स्टडी किया तो पाया कि ये उमीद से कहीं ज़ादा दमदार थी। और अगर आप जूपिटर के पोल्स को हमारी आँखों से ना दिखने वाली अल्ट्रा वाइलेट वेवलेंस में देखें तो आपको एक होट्सपोट दिखेगा। इस होट्सपोट पर ही चार्ज पार्टिकल्स का बढ़ा जमावड़ा जूपिटर के एट्मोसफेर से टकराता है। इनकी ट्राजेक्टरी को ट्रेस करने से जूपिटर पर दिखने वाले लाइट शोस की वज़ा का खुलासा होता है। यह है जूपिटर के दमदार चंद्रमाओं के ज्वाला मुखी। लेकिन सिर्फ आयो ही जूपिटर के पोलर लाइट शोस के लिए जमेदार नहीं है। अगर आप और आगे जाएं तो मिलेंगे यूरोपा, गैनमीड, टैलिस्टो और ये ज़ादा बरफीले हैं। और ज़रूरी नहीं के यहाँ जुआला मुखी हो। ये बरफीले चंद्रमा जुपिटर के मैगनेटिक फील्ड को एंटते हैं। जुपिटर के चंद्रमा सोलर सिस्थम के सबसे कमाल की Northern Lights को ताकत देने के लिए मिलकर काम करते हैं। लेकिन इन खुबसूरत डिस्प्लेज में जूनो के लिए खत्रे भी मौजूद है जब आप इन औरोरा की पिक्चर्स देखते हैं तो सोचते हैं ये तो बहुत खुबसूरत है सामने से देखने पर और मज़ा आएगा लेकिन जवाब है जी नहीं मज़ा नहीं आएगा जान चली जाएगी दरसल सब अटॉमिक पार्टिकल्स की रफ़तार मेगनेटिक फिल्ड्स की मदद से जब बहुत ज़ादा तेज हो जाते हैं तब ये डिस्प्लेज दिखाई देती है जूपिटर के एर्दगिर्द मौजूद रेडियेशन चान लेवा होता है जूपिटर का जीवनकाल बहुत छोटा होता है क्योंकि इसे बहुत ही मुश्किल हालात छेलने पड़ते हैं हमें लगता है कि भविश्य में इसके कई इंस्ट्रूमेंट्स इतने रेडियेट हो जाएंगे कि काम ही नहीं कर पाएंगे जब जूपिटर का टाइटेनियम कवच नाकाम हो जाएगा तो जूपिटर का जान लेवा रेडियेशन इसे काम करने लायक ही नहीं छोड़ेगा तो टीम की यूजन ये है कि जूपिटर की एट्मास्फिर में जान बूच कर ले जाएं जहां उसके टुकडे टुकडे हो जाएंगी देर सवेर ये जूपिटर की गहराईउं की तरफ खिचेगा और फिर इस प्लैनेट का ही एक हिस्सा बन जाएगा लेकिन उससे पहले जूपिटर को अभी और कई रहसे खोलने है हम कुछ सवालों के जवाब ढूणेंगे और कुछ नए सवाल पैदा होंगे साथ ही हमें कुछ कमाल की तस्वीरे भी मिलेंगी इससे जुड़ी हर चीज एक सुप्राइज साबित हुई है जुड़ों ने हमें कई नई चीजों के बारे में बताया है अगर इसे ना भेजा जाता तो ये पता ना चलता तो हमें जुपिटर से जुड़े कुछ और हैरत अंगेज, सुप्राइज़ कम से कम एक साल तक और मिलेंगे हम जो सीख रहे हैं, जो राज खोल पा रहे हैं वो सिर्फ चुपिटर से ही नहीं, बलकि सोलर सिस्टम के बनने से भी जुड़े हैं और प्रिथ्वी परजीवन के संभावित फॉर्मेशन से भी ये सब कमाल है और मिलेंगे ये से भी टी जो सीख ये संभावित भी खुपिए गापको कने से भी कि आदे भी ये सुपिए रहे हैं और मिलेंगे